हम सबी जानते हैं कि हमें घूमने का बड़ा शौक होता है और मन भी बहुत करता है हम जगा जगा घूमते भी है अगर यदि आप समुद्र की साइड गए है तो समुद्र की साइड आपने पथा जरू देखे हो पत्थर जो चमकीले होते हैं और खुब सुरत भी होते हैं लेकिन वैसे ही पत्थर एक आम रत्न होता है जो रत्न यदि आप सोने या फिर चान्दी के अमूठी में चड़वा कर पहनते हैं तो आपके सारे काम बरते हैं और आपकी इक्षाप उर्दी भी होती है अकसर यह पत पत्थर को यदि आप अपने घर में रगते हैं तो वहे आपके घर को माला माल भी करता है साथ के साथ आपके वैवसाय में हो रहे ही लॉस को भी पड़ावा देता है यहीं कि उस लॉस को प्रौफिट में चेंज कर देता है यह पत्थर बहुत Present-कारी होता है इस पत्थर उसमें भी बहुत चमतकारी असर दिखाता है। यह पत्थर काले और भूरे रंगा होता है। यदि यह पत्थर आप विध्यारती होने के बाद आपको पढ़ाई में बहुत जादा प्राब्लम हो रही है या फिर याद नहीं हो रहा है। तो उसके लिए भी जरूरी ह कि आप इसे एकांत में रख दीजिए। ऐसा पत्थर आपकी याददास को शाप करता है। साथ के साथ आपकी मेंटिनिटी को भी ठीक करता है। तो यह एक चमतकारी पत्थर यानि की आम रतनी की विशेशता। यदि आप अपने घर में रखते हैं तो माला माल होने के करता है।